यह बड़ी खुशी की बात है कि हम जो जिस सब्द का हम लोगों ने एक तरह से उप्योग किया था अमेरिका में इंडिक वो सेंटर फर इंडिक स्टडी जब बन रहा था करीब 15-16 साल पहले तो हम लोग सोच रहे थे क्या इंडियन लिखें या कि साउथ ऐसियन लिखें इस तरह की बहुत सारे वेदिक लिखा जाए तो उस समय दिमाग में आया कि इंडिक लिखते हैं क्योंकि हम लोग इस इसको सीमित नहीं करना चाहते थे सिर्फ इंडिया से सीमित नहीं करना चाहते हैं इंडिया रिलेटर चीजे क्योंकि भारत की जो परंपरा रही है जो हम लोग विदेशों में देख रहे हैं उसके आधार में जब देखते हैं तो यह भारत जो हम आज देखते हैं जिसको हम लोगों, हम तो विदेश में रहते हैं पिछले 33 साल से, इसके काफी पहले ये सारी चीज़ें वहां जा चुकी है, अमेरिका में भी ये सारी चीज़ें करीब 200 साल पहले जा चुकी है, वहां के लोगों को बड़ी उत्सुकता है, विद्वजनों लोगों के अंदर उत्सुकत ना दे बलकि इसको बिस्तृत किया जाए आप लोग तो जानते ही होंगे इस दुनिया में वैसे तो बहुत हमको ये कहा जाता है भारत बिस्जुगूरू था और फिर से बिस्जुगूरू बनेगा इसके कुछ मापदंड भी होने चाहिए इसकी कुछ बिस्यस्ताइं भी होनी चाहिए इसके कुछ सबूत भी होने चाहिए इसका इतिहास भी होना चाहिए तो ये सारी चीजें हैं और जैसे कि मैं तो विज्जान का विद्यारती रहा हूं और संस्कृत मैंने पढ़ा था 12th grade तक जो नॉर्मली लोग पढ़ते हैं थर इसका इतिहास आपको बहुत जगा मिलेगा मैं अपनी इसलिए कुछ बाते बता रहा हूं जैसे आपको पता लगे कहां से मेरा द्रिश्टकोंड कहां से आ रहा है तो अब नराई के रूपे देखे महात्मा गांधी को ले अगर उसे कोई उनको नराई नहीं बोलता है लेक आने के समय से माना गया महात्मा गांधी यहां तो तुलनात्मद धंसेगर देखा जाए तो एक समरांद परिवार के थे उस जमाने में बैरिस्टर जाके बिलायत में पढ़ना इतना आसान नहीं था मैं तो जो मैं गाउं का रहने वाला हूं वहां एवध्या के पास हमारा है और हमारा रिस्ता इस मध्य प्रदेश से है कि हमारी हमारे फादर इल्ला और मदर इल्ला हमारे फादर इल्ला प्रोफेसर थे वहां गवर्मन्ट कालिज गार्रवारा में तो मैं वहां आया करता था बलकि आज मैं सुबह आया तो मेरे फादर इल्ला तो अब नहीं रहे हैं उम्मद्यप्रदेश में उत्तरप्रदेश से जादा होती है। तो मैं ये कह रहा था कि मैं गाउं का रहने वाला, जो मैं गाउं से निकल रहा था अमेरिका जाने के लिए, 1983 की बात है, तो 200 लोग हमको छोड़ने आये थे, बस बैस बैठाने आये थे, मतलब बहुत बड़ी चीज, महात्मा गाधी जब गए होंगे, कितनी बड़ी बात रही होगी, उस समय वो बैरिस्टर बनने गए थे, लेकिन इसका मतलब वो हम, जतना हमारा जो बैक ग्राउंड है, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, उस से उनका कहीं ज़्यादा रहा होगा, लेकिन उनको देश के प्रती कुछ जग, यहां नहीं, जब यहां थे तो कुछ नहीं लग रहा था, कि वो कोई स्वतनत्रता संग्राम वो छेड़ने वाले हैं, उनको सारी अहिंसा और सत्याग्रा की बातें समझ में आएंगे, कुछ नहीं समझ में आया था, वो तो बैरिस्टर बढ़ने गए थे, वहां गए तो समझ में आने लगा, दूर जाने से अपनी चीज़ें समझ में ज़्यादा आती हैं, तो हमारा एक दृष्ट कोण वहां से वैसे कहें तो राम और कृष्ण भी अनाराई थे, क्योंकि वो भी अपने जहां पैदा हुए तो वहां से गए, दूर गए, तो वहां की चीज़ें ज़्यादा समझ में आए थी, तो ये एक अनाराई एफेक्ट जो है, मतलब ये तो हमारे फिलास्पिन दर्सन में है, कि चीज़ों को तटस्त भाव से देखना पड़ता है, जब उसमें फंसे रहते हैं, तो वो नहीं हो पाता है, आप लोगों ने कुछ योग उगेरा का लेक्चर करवा चुके हैं, योग का उद्देश से जो है, वो यही है कि हम तटस्त बने, हमारे दिमाग में चारी चीज़ों घूम रही उनको बंद किया जाए, तब ही दिखाई पड़ता है, तो हम यहां पे बहुत सारी समस्याएं हैं, हमारा एक संजुक परिवार है, गाउं में रहता है, मैं वहां अभी यहां से जाऊंगा, बंबई होके वहां पे, जब भी आता हूं जाता हूं, तो ऐसी चीज़ों इन परिस्टियों, इन परमपराओं को बनाने के लिए, हम भी उसमें फंस जाते हैं, जाते हैं, गाउं में देखते हैं, अभर की समस्याएं, लेकिन मेरे विचार हमारे घरवालों की विचार से अलग होते हैं, गाउं के प्रती ही, क्योंकि वो उसमें लगे हुए रहते हैं, किसी ने क्या कहा, किसी ने क्या किया, यह सारी चीज़ें उनके दिमाग में लगी रहते हैं, क्योंकि मैं उसको भुक्त भोगी नहीं हूँ, इसलिए दूरी जो है, हमको सोयंगी तटस्थ बना देती है, बहुत सारी चीजों में, तो वो हमारे विचार हैं, फिर मैं विशयका नहीं हूँ, जो यहां की कहें तो फिलासफी या सोसियालजी या एकनामिक्स या प्लिटिकल तो मेरी यात्रा है, वो एक तो मेरे गाउं से और अमेरिका तक की यात्रा है, अमेरिका में भी ऐसा अस्थान मिला हम लोगों को, सिख्षक बर्क का बड़ा ही सम्मान होता है, वहां पे भी, यहां पे भी, और होना भी चाहिए, और दूसरा ये कि मैं विज्ञान से जो की बड़ा ही टेक्नलाजिकल, बड़ा सफिस्टिकेटड मानते हैं, वहां से एक यात्रा दो की दूसरी तरफ माना जा सकता है, पीछे की तरफ, हमारे प्राचीन में जाने की हमको मजबूर किया, कि हम अपनी ही चीजों कैसे देखें, तो वह हमारी, हम जो आपके सामने कुछ प्रस्तुत करने जा रहे हैं, वही हमारी यह सियात्रा की कहानी है, तो संस्कृत और साइंस, बहुत सारे लोग, बहुत सारे सवाल होते हैं, मैं जब से इसका सेंटर फर इंडिक स्टडीज का डिरेक्टर बना था, तब से यह सवाल हर दम पुछा जा, संस्कृत का कल्यान क कैसे होगा सारे लोग सोचते हैं कि government को बोला जाए वो और teachers की जगा खोल दें और सारे संस्कृत पढ़ने वालों को teaching position मिल जाए और उस फे हमारे संस्कृत का प्रसार हो जाएगा लेकिन जब तक मेरा अपना विचार है जब तक इसका उपयोग नहीं होगा तब तक किसी GPS लगा हुआ है टैक्सी ड्राइबर को अठ्वी दर्ज्वी दस्वी पास है अंग्रेजी नहीं आती लेकिन सारा डिरेक्शन अंग्रेजी में है GPS का सारा डिरेक्शन अगर हिंदी में हो तो को बताईएगा कोई अंग्रेजी ये computer खोलिए तो सब चीज अंग्रेजी में ख अफ़ाल में कुछ वहां पर यहां पर बैल्यू एजुकेशन की बात हो रही थी तो उसमें मुझे बुलाया गया था तो उसमें भी मैंने सुस्मा सुराजी से मिला था तो मैंने यही कहा था कि आप लोग कितना भी कर डालें जब तक हिंदी का प्रियोग टेक्नालोजी में नहीं होगा तब तक आपकी भासा नहीं आगे बढ़ेगे और मैं इसको अनुभव के साथ कहरा हूँ लोग कहते हैं कि नहीं नहीं हम Enterney से बहुत आगे बढ़ जाते हैं हमको नौकरी मिल जाती है हैं कुछ हथ तक सही है हमको बाहर जाने का मौका मिलताence उब अर जो लोग हैं हम बहुत सारे और्गनाइज करते हैं कान्फरेंसेज, मीटिंग, सिंफोजियम समिनार, कॉलाबोरेटर्स हमारे करीब 75-85 कॉलाबोरेटर्स हमारे साइंस में हैं, तूरी दुनिया में जब भी भी आते हैं उनका कंप्यूटर उनकी भासा में खुलता है जैपनीज का कंप्यूटर जैपनीज में खुलेगा चाइनीज का चाइनीज में खुलेगा जर्मन का जर्मन में खुलेगा इटाइलियन का इटाइलियन में खुलेगा फ्रेंच का फ्रेंच में खुलेगा आज मुझे कोई भी बैग्यानिक नहीं मिला है जिसका computer उसकी अपनी भासा में नो खुलता हूँ Indians को छोड़के Indian का सब computer उनकी अंग्रेजी भासा में खुलता है यह हमारी गुलामी हमारी दास्ता को इंगित करता है और मैं इसलिए नहीं कि मैं तो अंग्रेजी का खाता पीता हूँ तो ऐसी कोई बात नहीं है, अंग्रेजी कोई चिर्ध नहीं है अंग्रेजी हमको आनी चाहिए सब को जिसको सीखना सीखे लेकिन अपनी भासा में जब तक हम नहीं सीखेंगे और हमारी अपनी भासा का जो सुरोत हो संस्कृत है और जब तक हम वहां तक नहीं पहुंचेंगे, हमारी बिचार जो है, हमारे बिचार को ऐसा समय लगेगा, 7-8 पीड़ी लगेगी, जिसमें कि हम भूलेंगे उसको, और फिर 7-8 पीड़ी और लगेगी, जिसमें हम अंग्रेजी को अच्छी तरह से सीख पाएंगे, अगर ऐसा करना चाहते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है, और भी समस्याएं हैं, लेकिन संस्कृत की जो अपने विसेस्ताएं हैं, जो उसमें ज्ञान के भाव हैं, वो नहीं आपाएंगे, उसको मैं या एक दो चीजों को आपके सामने प्रस्तुत करूँगा, जिसे एक आपको तो मुझे बड़ा कस्ट होता है, क्योंकि मैं संस्कृत का आदमी नहीं हूँ, इसलिए मैं हर जगा सवाल पूछता हूँ, इसका मतलब ऐसे, जैसे आपने सुना होगा धर्मो रक्षती रक्षिता, सुना होगा, उसका ट्रांसलेशन नॉर्मली कहते हैं, आप धर्म की रक् रक्षिता क्यों लिखते हैं, रक्षक, धर्म की रक्षा करने वाला रक्षक होगा, तो धर्मो रक्षती रक्षका क्यों नहीं लिखा गया, अगर ऐसा है तो, इसका मतलब कहीं गलत समझ रहे हैं, यह मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर एक तीब द्रिस्टी रखी जाए, इसका मतलब होता है कुछ, अभी ये तो ये विस्तु हिंदु परिशत का हमारे उत्तरप्रद अमेरिका में, विस्तु हिंदु परिशत अमेरिका का लोगों में ये लिखा हुआ है, धर्मो रक्षत रक्षता, और उसमें ये लिखा जाता है, आप धर्म की रक्षत, ये तो ठ वो धर्म उसकी रक्षा करेगा, अगर हम तीसरे फ्लोर से कूदेंगे, अगर बत्ती लेके घूमते रहें, वहाँ सास में लेके कूदें, तभी मेरा पैर तूटेगा, धर्म नहीं रक्षा करने वाला, इसका मतलब मुझे, अब इसकी कि इतनी बड़ी चीज है, इसका मतलब क मुझे इसका ग्यान होना चाहिए, जो रक्षित चीजे हैं, रक्षित चीजों क्या मतलब जो सनातन हों, विग्यान में या अपने दर्सन में भी सनातन उसी को कहते हैं, जो जिसे सत्य और, असत्य और मिथ्या की जो बात है, उसमें यही सत्य वही है जो चलता रहे, वो मिथ्या में आ सकता है असत्य तो हो ही सकता है लेकिन हो सकता मिथ्या हो लेकिन सत्य नहीं हो सकता विग्यान भी इसी दिसा में चल रहा है यह हमारा इस सारे कहने का मतलब यह था विग्यान को विग्यान का उद्देश जो है यह टेक्नालोजी उगरा जो हम लोग देख रहे है यह तो side effects है ultimate goal उसमें विग्ञान का भी यह है कि हम जो चीज सनातन है उसको ढूने उसमें हमारे यहाँ विग्ञान में यह है कि किसी चीज को question किया जा सकता है सवाल पूछा जा सकता है हमने अगर कुछ कहा तो उसका कोई भी हमारा student सवाल पूछ सकता है यह उपनिसित की बात है प्रोफेसर ससी प्रभाकुमार का यही यह field है यह हमारे हाँ की परमपरा है कि हर चीज को सवाल पूछा जाए अब उसको अगर धर्म के नाम में जोड देते हैं तो हमारे गुरू से अगर सवाल नहीं पूछ सकते अंध विश्वास में चले जा रहे हैं तो धर्मो रक्षत रक्षिता को इससे सुनते रहें हम कभी यह करेंगी नहीं हमको जानना भी कि रक्षित क्या क्या चीज़ें होती है और जिस दिन यह इस भाव में पड़ गए कि रक्षित क्या क्या चीज़ें होती है उस दिन हमारा ग्यान बढ़ता जाएगा क्योंकि हमको जिग्यासा पैता होगी तो हम यह देखते हैं कि सवाल जो हमारे यहां ग्यान में किसी को कोई भी चीज़ पूछी जा सकती है हम वे जहां तक ग्यान है यह हमारे यहां की जो संस्कृत भासा में जो ग्यान है उसमें उपनिसज जैसी जगा पे तो उसका मतलब यही है कि आप सवाल जवाब पूछिए यहां तक जिसको हम धर्म के नाम पे प्रदाइक धर्म की बात कह रहा है जो जिसको गीता पे हाथ रखे सारे लोग बोलते हैं वो भी तो क्वेस्चन एंस्वरी है तो क्वेस्चन एंस्वरी हमारी परंपरा है यह संस्कृत में इसलिए आउश्यक है कि एक बड़ी की बढ़ियां कांसेप्ट है वो मुझे हिंदी में उसका सब्द नहीं मालू होगा आपको मालूम हो बताइए कि एकुलिब्रियम कहते हैं एकुलिब्रियम क्या आप बोलते हैं समत्व साम्या समतुल्य ठीक है बहुत सारे सब्द बता लग गए उसकी एक यह ऐसा मानते हैं हम विज्ञान में फिजिक्स की बात है यह कि हर चीज एक अल्टिमेटली एक एकुलिब्रियम इस्टाबलिस होती है और तब वो चीजें आगे नहीं बढ़ती है आगे उसमें क्रिया हो रही है लेकिन ऐसा आपको प्रतीत होगा कि कोई क्रिया नहीं हो रही है उसको एकुलिब्रियम कहते हैं उसको अगर हम लोग हम जब बायो केमिस्ट हैं हम जब बायो केमिस्टरी के स्टूडन्स को पढ़ाते हैं तो यह पढ़ाते हैं कि हमारा जीवन जो है वो equilibrium की तरफ बढ़ रहा है जब equilibrium बिगड़ जाती है तो सारे कारे कलाप equilibrium की तरफ जाते है जिस दिन हमारी मृत्त हो जाती है उसी दिन equilibrium establish होती है जब तक कुछ और चल रहा है equilibrium नहीं चलती है अब ये इसका equilibrium का जो तो थोड़ा सा deeper meaning अगर समझने का प्रयतन करें तो इसका material science की छोड़ दें सरीर को छोड़ दें सिर्फ किसी तत्तों की बात करें बैचारिक तत्तों की बात करें तो इसका ये मतलब होता है कि हम कभी आपको समझा रहे हैं अपनी बात और कभी उल्टा आप हमको समझा रहे हैं जब हम दोनों लोग एक दूसरे को ये इस धारा में चले जाते हैं तो वो equilibrium हो जाता है और तब ग्यान होता है तो यहाँ पे भी ये दिखाई पड़ता है कि हमको आदान परदान question answer ये जो भाव हैं हमारे हैं संस्कृत की परबपराओं में हैं संस्कृत का एक मैं दो-तीन चीजें अपने lecture के बारे में बताना चाहता हूँ आपको कि एक तो मैं को aspशिश करूंगा कि संस्कृत आदर्स बैज्यानिक भासा संस्कृत ही बैज्यानिक भासा क्यों है और भासाओं के अतरीक फिर संस्कृत में किस तरह क्या ज्यान है कुछ मैंने अभी आपको कुछ अंस बताए और तीसरा हम यह चाहते हैं कि इसका हम उपयोग कैसे कर सकते हैं यह हमारी तीन चीजें का हम कोशिज करेंगे तो उसमें पहला तो यह है कि मैंने आपको कोशिज किया बताने की पावर्फूल यूज अफिस लैंग्वेज मेक्स इट पावर्फूल जब तक आप उसको किसी अच्छी दिसा में ले नहीं जाएंगे उस भासा का कोई मतलब होने कम्प्यूटर की भासा 1987 में एक जर्मन मैगीजीन ने लिखा था नासा के एक बैग्यानिक ने जर्मन मैगीजीन में लिखा था कि संस्कृत भासा जो है वो कम्प्यूटर की सबसे अच्छी भासा होगी और हम लोग हम लोग की बड़ी आदत है पता नहीं कब आई यह आदत मुझे कोई बताएगा यह कि हम लोग पीछे बोलके एक लगा देते हैं उस इंगासन की पीछे कि हम लोग ऐसे थे आगे कुछ करने की जरूत है नहीं अब क्योंकि हम लोग ऐसे थे संस्किर्थ भासा में कैसे कंप्यूटर बन सकता था बन सकता है किसी और ने कहा है अब हमको और कुछ करने की जरूत नहीं है क्योंकि अमेरिका के नासा ने बोला जर्मेनी के मेंग जीन ने पब्लिस कर दिया हम लोग अपना पोस्टर लगा के घूम रहे है कि हमारे यहां सबसे ज़्यादा कंप्यूटर साइंस के लोग इस देश में हैं लेकिन किसी ने प्रयत्न नहीं किया है जिसने थोड़ा मोड़ा प्रयत्न हुआ है बहुत ही प्रिमिटिव लेबिल पे हुआ है तो जब तक हम जिसने हमुने हमारे कहने साइं पित्रोदा जो कि यूपीय गोवर्नमेंट के सलाकार थे उनको मैंने शिकागो में मिला था तो उनसे मिना बोला यही बात कि आप लोग संश्किर्त यह कंप्यूटर फिल्चर हिंदी में क्यो नहीं तो मैं ज्यादा कुछ नहीं बोला क्योंकि मैं तो तीन बार आता हूं, साल में तीन बार मैं आता हूं भारत, वो बोले कि आरे वो बहुत पुरानी बात है, दो साल पहले बदल गया है, मैं यह कोसिस कर रहा हूं, प्रोफेसर गिरीज्जा को अपने गाउं में ले गया, उनक भी प्रेत्न है, तो कुछ लोग मानने के लिए ही तयार नहीं, वो मानने के लिए तयार नहीं थे, कि हिंदी में नहीं खुलता है, ऐसा है नहीं, और इसमें क्या, कुछ नहीं करना, गवर्मेंट को, यह आज कल बड़ी रास्ट्रिये सरकार है, उनको मैं उपर तक उसमें आपसन होना चाहिए, जिसको अंगरेजी करनी है, वो खुले अंगरेजी में, लेकिन यह हुआ नहीं है, जीपियस, जीपियस, अब वो, मतलब आपके अंदर कितनी हिंता पैदा होती होगी, कि वो सोचता है कि अंगरेजी में ही, मैं बताता है, क्या सोचता होगा, तो सोचे का बहारा बच्चा अंगरेजी पूचे, मेरे स्कूल को मैंने कोशिस किया था कि अपनी मात्रिभासा में लोग पढ़ें, हिंदी में पढ़ें, वहाँ पैरंट्स भेजने के तयार नहीं, अंगरेजी माध्ये में है, और अब वहाँ पे सारी बेवस्था सहर की त स्कूल अंगरेजी माध्ये में कि हिंदी, मुने काएं, खूर नहीं रिखे आता है? उनको अंग्रेजी नहीं आती लेकिन उन चाहते हर्ची जंग्रेजी में हो मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि इस तरह एक हीन भावना पैदा होती है क्योंकि हम अपने का कुछ उप्विक नहीं कर रहे हैं कोई मूले नहीं रख रहे हैं तो इस तरह की बाते हैं होती हैं मैं बहुत बार इस चीज को प्रेत निकिया समझाने का कि हम हर भासा का हम को करना चाहिए आदर करना चाहिए, सतकार करना चाहिए, सीखना चाहिए, उपयोग भी करना चाहिए लेकिन अपनी भासा को छोड़ के नहीं जैसे कि हम संसार की हर माताओं को हमको करना चाहिए आदर सतकार करना चाहिए लेकिन अपनी माता को छोड़ के नहीं अपनी माता को भी सतकार करें और उख माताओं को सतकार करें तो इस इस दिसा में अभी 22 तारीक को हमने अपने स्कूल में बारवी दरजा वो इसे तो CBSC का इग्याम देते हैं बच्चे वो उससे निकलते हैं लेकिन हमारे स्कूल के सर्टिफिकट देने के पहले हमने ये एक रिक्वाइर्मेंट रखा है कि बच्चे डिबेट करेंगे और डिबेट में काली दास, तुलसी दास और शेक्सपियर इनके आधार पे डिबेट के सारे सवाल उठेंगे और उनके समझाए जाएंगे तो वो भी 22 तारीक को हमारे यहाँ यह है वहाँ पे शेक्सपियर का जूलियस सीजर तुलसी दास का योध्या कान और काली दास का चतुर खंड जिसमें सकूंतला का जिक्र है उस पर करेंगे मतलब हम क्रियेटिव हो सकते हैं इन सब चीजों को करने के लिए बच्चों के द के लिए पढ़ा बच्चों के लिए यहां काली दास हो कहां सेक्सपियर किसी भी चीज को इतनी बिस्तृत रूप में ब्याख्या और टचिंग फीलिंग और यह मतलब सिर्फ भासा की बात कर रहे हैं बिचारों की बात कर रहे हैं जहां तक दरसन की बात हो तो बहुत मुढ़ा इसलिए कि उनके यहां भी अविश्वास हुआ उनके अपने मित्रों में तो उनको माड डाला हमारे यहां तुलसी दास में भी अविश्वास हुआ आयोध्याकार्ण में तो त्याग की भावना भरत और कहां त्याग की भावना राम उसी तरह से सकुंतला ने गं होते हैं लेकिन उनका उपयोग करके हम उसको सिक्षा में बदल देते हैं ऐसा नहीं कि हम जो आधुनिक परंपरा चल रही है संस्कृति है जो वेस्टरनाइजड है कि जिसमें अगर आपके डिफरेंसे आप ही देख रहे हैं जेनियू में भी बारी मैं वहीं से आ रहा हूं प पचीस साल तीस साल के बच्चे बच्चे नहीं होते हैं लेकिन वो एक दूसरे को सुनना है नहीं चाहते हैं हमारी अपनी जो हमारे अपने मापदन थे हमारी जो बेवस्था थी हमारी जो संस्कृति थी हमारे बिचार थे हमारी जो एक रीती रिवाज थे उसको भी आक्टर अम्बेदकर चाहते थे कि संस्कृत को ही राष्टभासा बनाई जाए यह ऐसा लिखा हुआ है 1949 में वो Constitutional Amendment उन्होंने रखा था और मुझे मैंने सुना है कि बहुत नेरोली डिफीट हुआ था तो नहीं तो हम आज यह बात हो रही है कि संस्कृत तो है वो डेड लेंग्विज है क्लासिक लेंग्विज जो Western लोग डिफाइन करते हैं उसको डेड बोलकर उसको क्लासिक बोलते हैं और हमारे यहां के ही बड़े उद्योग पती क्या नाम उनका मुर्ती उन्होंने कितना छे मिलियन डालर दिया हुआ है इसको क्लासिक लेंग्विज को निश्चित कर देने का कि यह क्लासिक लेंग्विज जीबीत नहीं है मुझसे लोग पूछते हैं कि देखिए संस्कृत में कोई संस्कृत का कोई बैल इलिट नहीं है कोई इसका मूल नहीं है और साइन्स है टेकनालजी इसमें सरकार पैसा खर्च करना चाहते है क्योंकि इससे बिजनेस ब्योषाय होता है मैंने calculate किया है संस्कृत से मैं आप जो पिछली बार visiting professor था संस्कृत सेंटर में में था मैं life science का पढ़ा हुआ हूँ जेनियू में लेकिन मैं visiting professor संस्कृत में तो मैंने इसका calculation किया मेरे calculation के हिसाफ से संस्कृत का ब्योसाई दुनिया में 150 billion डालर का है 150 billion B से उतना IIT IIT वाला कुछ नहीं है उसका IIT तो अब होगा तो ज्यादा 30-40 billion डालर का होगा संस्कृत में इतना है तो अगर सरकार को दिखाना है देखिए संस्कृत वाले थोड़ा मेहनत कम करते हैं आराम की जिन्दगी वो पीछे से जो याद कर लिये हैं उसी को बोलते रहते हैं उसको थोड़ा सा कोशिस नहीं करते हैं इसको कैसे मिलाए जितना योग है जितना आयरुवेद है और जितना पूजा पूजा ही जो साधी विवा होता है इसका ही करीब दस-पंदरा बिलियन डालर तो इसी में खर्च होता है तो ब्योसाय है क्यों क्यों नहीं ब्योसाय है है उसको अच्छा से बनाना चाहिए तो अगर हम यहाँ पे अगर यह हो गया होता कि संस्कृत एक अगर राश्टी भासा बन गई होती तो आज यह डेड लेंग्विज नहीं है ही नहीं अभी भी नहीं है और पंडित नेरु हमारे प्रथम प्रधान मंतरी ने भी संस्कृत को सबसे बड़ा उपियोगी समझा दूसरा यह कि अब साइंस के किस से क्या लेना देना है इसमें आपको बताएं इस दुनिया में मैंने अभी तक जतने खोज किया है यह भारत का ही constitution एक ऐसा constitution है जिसमें यह कहा गया है कि scientific tenor जो है वो society में होना चाहिए उसका article 51A में लिखा हुआ है कि fundamental duties में कि it shall be the duty of every citizen of India to develop scientific temper पर ऐसा कहीं नहीं लिखा किसी दुनिया में किसी देश के constitution में नहीं है तो humanism and spirit of inquiry and reform तो हम यह सोच रहे हैं कि संस्कृत में बहुत सारी scientific चीजें हैं और हमको scientific temper develop करना है तो हमको संस्कृत पढ़ना ही चाहिए संस्कृत की ज्यान को अपने सामने अपने बच्चों के सामने उसके बहास करनी चाहिए बाद भी बाद जितना भी हो सके संबाद करें तो अब मैं आपको बताता हूँ कि संस्कृत भासा scientific क्यों है देखिए कोई भी सब्द तो कहीं हर भासा में सब्द होते हैं लेकिन जिस तरह के systematic ये जो आपके हमारे alphabets हैं काखा गागा एंगा इस तरह काई तो कास यहां से सुरू होता है जिसको guttural बोलते हैं अंग्रेजी में मुझे हिंदी में नहीं मालूम kant और उसके बाद फिर चावाला बोलते हैं चाचा जा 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 लिखे कितना systematic है फिर टा बोलते हैं जिसको कि क्या cerebral बोलते हैं retroflex मूर्धा और फिर dental फिर labial तो यह यहां से सुरू होके यहां तक याता है किसी भी भासा में से नहीं ABCD चारों तरब घूमता रहता है बड़ा random है लेकिन यहां बड़ा systematic है तो यह पहली बात बड़ा systematic है जिसने भी बनाया होगा किसी चीज को बैग्यानिक मानने के लिए हमको यह मानना पड़ता है कि पहले बिग्यान की परिभासा यहीं से सुरू होती आठमी दर्जे में जो पढ़ाई जाती है कि it has to be systematic कोई भी चीज systematic और reproducible होना चाहिए यह बिग्यान की पहली परिभासा है बिग्यान की सिर्व एक ही परिभासा नहीं है बिग्यान की दूसरी परिभासा यह है उसके ऊपर वाली कि it should be non falsifiable अब आप देखेंगे मैंने मेरे पास इतना हलागि आपने काफी समय दिया फिर भी इतना समय नहीं कि इस बात पर हम लोग non falsifiable इतनी बढ़िया आइडिया है कि और आप देखेंगे बहुत सारी चीज़े से यम जो है वो double negative बहुत यूज होता है अईसा है लेकिन पिर नहीं कहते ऐसा नहीं है इसको भी देखा और वो नहीं नहीं है इसलिए है ये double negative की idea जो है संस्किर्ट में बहुत ज़्यादा है और भी भासाओं में लेकिन संस्किर्ट बहुत ज़्यादा है हमारा कहने का उदेश यह है कि इसको बहुत उंचा हम मानते हैं हम मनुष्य के ऊपर मानते हैं हम अपने हमारे जितनी छमता है उसके ऊपर जमानते हैं उसको आदर्स मानते हैं और किसी चीज को बैग्यानिक बनाने के लिए पहले आदर्स बनाना पड़ता है आप लोग इसमें कुछ मैंने सुना है कि doctors, engineers ये लोग भी हैं जो पढ़े होंगे kinetic theory of gas एक idea है ideal gas की अगर ideal gas की idea खतम कर दें ideal gas law की तो आधा क्या 3-4 थाई physics खतम एक equation निकाल दीजिए उनसे ये बोलिए कि ideal क्योंकि ideal सही में होता तो है नहीं वो तो सिर्फ मानते हैं तो देव है ये और इसका systematic है और non falsifiable वाली definition भी है इसमें तो इसका मतलब बैग्यानिक ये है और उसका प्रभाव देखने की बात है ये दूसरी तरफ का जो मैंने side में दाहिनी तरफ पिक्चर दिखाई उसमें उसमें nerves दिखाने के कोशिज की है कि हमारे ये मस्तिस्क जो मस्तिस्क क है हमारे oral cavity में आती है जो skull के अंदर से सारी कान में आख में नाक में जीव में सारी चीजें तो जो हम बोलते हैं किस तरह से बोलते हैं उसका वो micro pressure जो air चलता है तो जब सब्दों का प्रियोग करते हैं तो वो अगर mechanical engineer वाले जब इसको नापते हैं major करते हैं तो उनको मिलत है कि किस जगा पे इसका pressure पर रहा है वहां की nerves active होती है और फिर वो आपके दिमाग को उस तरह से active करती है ये इसका scientific मतलब इसका scientific effect क्या होता है आपके मस्तिस्क पे और आप अभी आगे देखेंगे कि ये मैंने neuroscience से एक picture ली है वो यही दिखा रहा है कि आख कान नाख जो भी बहुत सारी इनको cranial nerves कहते हैं अंग्रेजी में और उन cranial nerves का effect हमारे मस्तिस्क पे पड़ता है और मैंने आपको एक बात बता ही दी वो पहले कि equilibrium में इधर जाना उधर जो अगर ये pressure हमारे मस्तिस्क को अगर effect करता है तो हमारा मस्तिस्क उन्ही nerves के जर्ये हमारे बोलने की जीवग जैसे किसी कभी कभी लखवाश हो जाता है तो लोगों की जीव नहीं चलती है मतलब stroke यहां हुआ हुआ है जीव यहां नहीं चल रही क्योंकि वो nerves factors हो जाती है तो यह यह हमारा संप पर्क जो है बोलने का और मस्तिस्क सा हर दम बना रहता है इसलिए लोग मुझे पूरा ग्यान नहीं है लेकिन मैंने एक दो इसमें उधारन आपको दिखाएं जो की रेफरेंसे भी दिये हुए हैं ये है कि बोलने से हमारे ग्लाइंट्स में केमिकल किस तरह के पैदा होते हैं और हमारे मस्तिस्क किस तरह पुराव पढ़ता ये और लोगों ने भी कहा है मेरा ही मत नहीं है इसका फाइदा आप लोगों ने बहुत सारे लोगों ने सुना होगा सेंट जेम्स स्कूल जो है लंदन में है इसका उनके हाँ पर संस्किर्ट कंपलसरी है सारे बच्चे पां आपके हां ये चीज का विरोध होगा अभी कोई बोलने लगे सबको संस्कृत कमपलतरी कर दीजे तो सोचे कि इसमें धर्म की बात आ रही है इसकी दुनिया भर की आएंगे वो मुझे बहुत पसंद है विशी इस देश की ये बात मुझे बहुत पसंद है कि कोई भी चीज बोलिए लोग उसका विरोध करेंगे एक कहानी बताते हैं स्टैन्फर्ड इन्वर्स्टी का खो सकता आप लोगो ने नाम सुना हो एक बार वो स्टैन्फर्ड इन्वर्स्टी वाले लोग आते हैं वो भी अपने इनविर्सिर के बारे में बताते हैं, अच्छे भी धैरती उनके हां जाएं, और तो वो बता रहा था कि वहाँ पर बच्चों को बहुत मौका मिलता है, किसी कोई इस कलब में, कभी उस कलब में, कभी इस association में, बोले हमारे इतना association, इतना association का आपको, मतलब वो बोला कई सो associations है आपको जो मन में आए, कोई प्रकृतिकेली रूप में है, कोई विमें स्टुडीज पे है, कोई पूर के लिए है, कोई लिटरेचर के लिए है, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं उन्होंने कहा कि एक ऐसा association है और बोले को बहुत active हैं सब लोग जैसे जैनी में ही demonstration नहीं निकलता है वहाँ भी निकलता है लेकिन वहाँ के थोड़ा तरीका दूसरा है उस पर मैं नहीं जाना चाहता हूँ तो उन्होंने कहा लेकिन एक ऐसा association है वो सारे association का विरोध करता है तो आप कोई भी कीजिए उन्होंने कहा कि इसका association एक यह काम है यह association कुछ करता है उसका दिरोध यह करेगा इसका association का नाम है एे अनटाई सारी association तो हमारे यहां हमारे देश में association बनाने जरूत नहीं है इस देश में यहां पे आप कोई भी विचार प्रकट कीजिए इसका भी रोज जरूर होगा और बहुत अच्छी चीज है यह बुरा लगता हम लोगों को जरूर लेकिन यह बहुत ही अच्छी चीज है चाहे वो आज जेन्यू में जो देश द्रो के नारे लग रहे हो जो भी कुछ लग रहा हो देखिए आपके अंदर जागरिती तो पैदा हो इसको सोचिए यह पूरा देश जेन्यू को कोई नहीं जानता था पहले कुछ ही लोग जानते थे जेन्यू बड़ा अच्छा इणिवर्स्टी है अब वो गाउं का किसान भी जानता है और अब मैं डर रहा हूं कि अब गाउं में जा रहा हूं तो क्या पुछा जाएगा बसे यह भाईया आप भी आ परना चाहते है वो इसका लाव उठा सकते है इस में देश में जागर्ति पैदा हो गई देश के प्रती जागर्ति पैदा हो गई आप उनसे कहें कि आप पढ़ो लिखो Nahee तो जेन्यू की जैसे है लोग आपको अकल बताते रहेंगे तो वो पढ़ना लिखना कमसे वो अपने बोलेंग हमारे बच्चे को आगले बार इसको पढ़ना है और इसको ऐसी जगह नहीं पढ़ना है मेरा इंसिचूशन है लेकिन वो बहुत सारे लोग मुझसे कहे चुके कि अब जेनु में नहीं जाना च जाना नहीं चाहते लेकिन अल्टिमेटली मेरा भाव ये कहने का है कि जो भी बात होती है जिसका भी विरोध होता है उसको हमको स्वागत करना चाहिए कि हमारी परमपरा है हमारी परमपरा है कि उसका स्वागत करें इसका मतलब ने उसको एकसेप्ट करें हम उसको आपकी ब मुझे एक घंटे का दिया गया है, तो ये मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ, एक evidence, जिसमें कि संस्कृत, या देवनागरी, उन्होंने देवनागरी को पढ़ाया था, बोलने कभी नहीं किया था, ये बंगलोर की study है, एफ हमारा ही करवाया उन्होंने, उसमें देख बोलते हैं, बहुत सारे वहाँ पर medulla oblongata होती है, जिसका जिसका वो एक जंसन है, सारी चीजों का जंसन सरीर से medulla oblongata में पीछे होता है, तो ये दाएं, बाएं, बाएं, आगे और पीछे, ये regions हैं जिसके हमारा मस्तिस्थ बटा हुआ है, जब कोई अंगरेजी पढ़ता ह है, तो उसका बाएं मस्तिस्थ जो है, ज़्यादा active होता है, जब कोई Chinese और Russian और Japanese पढ़ता है, इसमें study में इसा किया है, तो उसका बाएं बाएं भी और दाएं भी दोनों active होते हैं, relatively, जब संस्किर्ट पढ़ते हैं, उसका बाएं दाएं आगे पीछे, चारों तरफ प्र अब आपको समझ में आगा, जो पहले बोल रहा था कि, तो सिर्फ ये बोलने का नहीं, बोलने का तो भी किया ही नहीं उन्होंने, सिर्फ पढ़ने के किया है, क्योंकि पढ़ने में भी वो syllabic और alphabetic चीज़ें होती हैं, तो उसमें कैसे कोई चीज लिखा हुआ है, अब आप लोग करते होंगे, रिसर्च इस पर, कि उसका क्या प्रभाव पढ़ता है, जैसे आर्ट कोई बनाता है, उसका प्रभाव पढ़ता है, मस्तिस्क पे, सो सिर्फ बोलने के तो बाद में आती है, पहले लिखने में ही उसका प्रभाव पढ़ता है, हमारे उसको पढ़ने इस तरह से हुआ, मानो अभिव्यक्ति इसी तरह से हुई, वो तो पातंजली ने या पानिनी ने इन लोगों ने उस भासा को एक रूप दिया, जिसको आगे बढ़ाया, पानिनी के बनाने से आज तक वो भासा बदली नहीं है, इसलिए नहीं पानिनी, बहुत सारे लोग भास इक चीज को रखा, जिससे वो बदल नहीं रहा है, तो ये चीज हमारे संस्किर्ट की भासा में है, इससे इसका बिज्ञान से बहुत गहरा संबंध है, इस भाव से, तो अब हम थोड़ा सा एक समरी देते हैं कि इस संस्किर्ट में बहुत सारा ज्यान है, रोल अफ संस्किर जैसा लिखते हैं, जैसा पढ़ते हैं, इसमें कोई परिसानी की बात नहीं होती है, ये इससे सब्द बनाए जा सकते हैं, हम केमिस्ट्री के आदमी हैं, हम केमिस्ट्री के लोग ऐसे हैं कि जो आज की जमाने में 50 million, 50 million कितना होगा, 5 करोर? पांच करोड, पांच करोड कंपाउंड बने हुए है ये हमारे हम लोगों के लिए एक accomplishment मानते हैं हम लोग chemist लोग, लेकिन आज दुरभागे से आप लोग के यहां पर प्रभाव पर रहा होगा, आप लोग organic food खाना शुरूगी है, क्यों chemicals की क्या दसा होगी हमारे सरी, हमारे सरी क्या दसा होगी chemical से, ये मालूम नहीं है लेकिन एक accomplishment है 50 million compounds हम लोगों ने identify किया है, बनाया है जो जहां तक संस्कृत के सब्दों को अउत अनंत है, आप कुछ भी बना सकते हैं, अब इसमें मेरा जो उद्देश से है, एक हमारे अपने जीवन का उद्देश से है मैं इनवर्सिव मैसेच उसर से retirement ले चुका हूँ, अपना एक अलग institute खोला हूँ, उसमें मैं कुछ चीज़ें अपने आपने हिसाब से करवा सकता हूँ, करता हूँ मेरा भी, मेरी जो वो बायो डिफेंस की फील्ड है, कुछ लोग जानते होंगे, बोटाक्स नाम सुना होगा, मैं बोटाक्स में पिछले बोटाक्स के बाचुलानियम टाक्सिन से बोटाक्स बनते हैं, बो जो है बाचुलानियम से आता है, टाक्सिन से टाक्स आता है उस फील में मैं 30 साल से काम कर रहा हूँ, तो वो मेरा काम अभी चल रहा है, वो टाक्स, जो कमपनी वाले हैं, उनके हिसाब से भी चल रहा है, और जो सरकार वहां की, चुकि टाक्सिन है, सरकार को बड़ी चिंता है, कि वो बायो प्रुरिस उसका यूज़ कर सकते हैं, उसके मैरा संस्कृत में इंटरेस्ट हो गया है और इसकी इसका इस तरह से मिलता जुलता है दोनों कि इसकी जो मूल रूप से जो नियम है, वो एक ही है, जिस अक्षरों का मतलब होता है, और उनको अक्षरों का मतलब सब्द बनने से तूट नहीं जाता है, उसके कुछ चीजे रह जाती है, उसी तरह से जैसे कार्बन, आक्सिजन, नाइट्रोजन के भी मतलब होते हैं, उसमें कहीं पे आपको पर आपको अपनी प्रकृति दिखाता है, उसी तरह से संस्किर्ट के सब्दों का भी है, यह मेरी इक्षा है, और मैं संस्किर्ट के जितने आचारे लोग मिलते हैं, उनसे मैं यह बड़ा बहुत कोसिस करता हूँ सीखने के लिए, कि इस बात को कैसे आगे बढ़ाए जाए और यह मैं सोच रहा था कि मैं ही सोचता हूँ, कभी-कभी ऐसा सभी के दिमाग में होता है, मैं ही सोचता हूँ और कोई नहीं सोचता है, पता लगा कि मैंडलीफ, मैंडलीफ जिसने periodic table बनाई थी, Nobel Prize भी मिला था, इसने तब सोचा था, और सो साल पहले सोच लिया था इस सी टेबूल ऐसे बनाया जाए, वो यही जो आपका काखा गागा एंगा शुरू हुआ, फिर चाचा जा जा, बतलब अस्थान बदला, लेकिन धारा वही चल रही है, उसी तरह से, जिस तरह से हमारे elements arrange किये जाते हैं, वो elements arrange किये जाते हैं, उनका एक रूप होता है, जिसमें कि उनका atomic number बढ़ता जाता है, फिर वो ऐसा आजाता है, उसका एक प्लस चार्ज है, तो एक प्लस चार्ज से फिर सुरू होगा, तो उनको यह सारी idea ही है, किताब में किसी Stanford University का कि किसी बेक्तिने हुआ है, अपने लोग तो लिखते नहीं है, अपने लोग इस पर करते भी नहीं है, अगर आप बोलो तो बोलेंगे गलत बोल रहे हो, ऐसा हो भी नहीं सकता है, आप मतलब या तो हिंदुत बादी होंगे, या राश्टिवादी होंगे, या फासिस्ट होंगे, बहुत सारी हमारे यहां की जो परंपराएं हैं उस सारी दुनिया में थी तो अब यह केमिस्ट्री का आदमी है इसका सबूत यह है कि उन्होंने अलुमिनम जो आज गैलियम होता है उसका उन्होंने नाम एका अलुमिनम रखा था संस्किर्ट का सब्द यूज किया था उसी तरह एका बोरान जिसको आज सकैंडियम बोलते हैं एका सिलिकान जिसको आप जर्मेनियम बोलते हैं एका मेगनी जिसको आपको टेकनीटियम बोलत हैं इस तरह से दूई टेलूरियम बहुत सारी चीज़ें को उन्होंने संस्कृत का उपयोग किया जान बूज की किया क्योंकि वो यह दिखाना चाहते थे कि हमको यहां से प्रेरणा मिली है तो बिज्ञान का एक साक्षात रूप आपको दिखाई पड़ रहा है जो कि चीज़े से प्रेरा युक्थ प्रत है और अगर पिरियाडिक टेबल सबसे बडरी चीज़ दłącz होगे. कैमिस्ट्री में सबसे बडरी चीज़ पिरियाडिक साल हो गया फिर भी सोच रहें कभी मानते हैं कभी नहीं मानते हैं तो ये तो ठीक है धाराll चलती रहती है कि इस को अगर्छ जो योग की आपके ऐहां बात हो चुकी है तो इस जथा पिंडे की जब आपको पूरा संसार समझना पहले अamed अगर अपने को समझोगे, तभी सारा संसार समझोगे, क्योंकि हमारे सारे इंद्रियां तो यही से गवर्ण हो रही है, अगर उनमें हमारे विकृतियां हैं, तो हम संसार को विकृतियों से समझेंगे, तो अब मैं आपको ये, मैं भी योग पढ़ाता था, इन्वर्सी में ज Science of Yoga course है और जो विद्ध्यारती उसको लेते थे उनको Science की Credit मिलती थी तो ऐसा भी मतलब यह मुझे पूरा विस्वास है इन सबीजों पर उनसों मैं अभ्यास करौता था मैं उनसे प्रानआयाम कर वाता था और योगासन भी तो और उसको फिर इन Neuroscience के से जोड़ता था, फिर उसको breathing को respiration से कैसे जोड़ता था, फिर उसको ये कैसे जोड़ता था, इसका मतलब योग का मतलब जुड़ना है, तो अगर आप अपनी किसी कोशिका से जुड़ना चाहिए, आप बहुत सारे लोग डाक्टर लोग हैं, इसमें कोई आपके पास ऐसा equipment आप लेते हैं, वो एक कोशिका में करीब एक हजार mitochondria होता है, और हर mitochondria को oxygen चाहिए, तो वो जोड़ता है, अब ये बात दूसरी है कि जोब हम आप प्रानायाम करते हैं, प्रानायाम का मतलब तो उस पर ध्यान करें, जो सांस ले रहे हैं, उस पर सांस पर ध्यान दें, अब वो जब oxygen अंदर जाती है, और फिर जब बाहर आती है, उसका निरिक्षन कर सकते हैं, और ये कि नॉर्मली जो लोग सांस लेते हैं, कोई ध्यान नहीं देते हैं, जैसे हम आपको एक छोटा सा अगर आपनों गुरान लगे तो हमें एक exercise करवाते हैं, आप अपनी दाहिनी न नाक से वही करें, अब छोड़ दें, आपको दोनों नाक में कुछ फरक लगा, कितने लोगों को आसानी थी बाहिन नाक से सांस लेने में, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, डस, 11, 12 लोगों को, और कितने लोगों को दाहिनी नाक से, करीब 20 लोग हैं, औ और बाकी लोग सांस नहीं ले रहे थे, क्या, कुछ लोगों को संभाव, बहुत अच्छी चीज़, कुछ लोगों को दोनों बराबर होता है, अब ये, पहली बात तो, ऐसा अनुलोम बिलोम करते हैं, तो जब बाहिन नाक से लेते हैं, तो हमारे मस्तिष की रचना इसी है, कि जब जो बाई तरफ की जो सरीर का भाग है, उधर से जो कुछ करते हैं, तो दाहिनी तरफ के सरीर मस्तिष को करता है, और इसको जब दाहिनी वाले को लेते हैं, तो बाई तरफ का, अब लोग बोलते हैं कि ये पाखंड वाली बाते हैं कुछ, जो लोग सोचते हैं कि हम दाहिना पैर पहले रखें या कि जब हमारी नासिका कौन सी चल रही है उसके आधार पहले करें अगर ऐसा कोई काम कर रहे हैं जिसमें आपको गणित और बिग्ञान की आओ सकता है तो आपकी दाहिनी नासिका चल रही होगी तो बाई तरफ जादा एक्टिव होगा इसमें को नोटिस किया था कि ये दोनों अलग-अलग होती हैं बहुत कम लोग 10-15 लोग करते हैं कि ये ज्यान होगा बहुत सारे लोगों को सांस लेते हैं लेकिन ये नहीं मालूं कैसा होता है आज दूसरी चीज आपको और बताते हैं ये एक्शली पब्लिस पेपर है मेरिकल हुआ है एक प्रोफेसर विनोट देशमुक हैं फ्लोरिडा में सायद हो सकता आप जानती आते हैं बेप्स में वो उन्होंने इसको मुझे बताया कि ये इसको डाइगनास्टिस की रूप में कि ये दोनों का बदलता भी है धाई तीन घंटे में ये चीज अपने आप बदल जाता है और इसको जो अगर इसमें कोई डिस बैलन्स होता है तो उसका मतलब है कि आपके सरीर में कुछ गड़बार जिसमें मस्तिस्क लगा हुआ है और इसकी डेगलेट नहीं कर पा रहा है तो ये बहुत सारी चीज़ें जो हम इसको सिर्फ सांस लेना नहीं है इसकी एक पर इसकी हम उसरा से देखें दृष्टिकोंड से देखें तो उसको घ्ञान हो सकता है पहली बात दूसरा है किशका उप्यूक किया जा सकता है जो कि हम हम हेल्थ के स्तर पर देख सकते है तो ये मैं आपको एक चीज़ दिखाना चायता हूं और मेरे पास पांच मिननट का और समय है तो अब ये देखे एक रिसर्च हुई है इसको किसी हम लोगों ने नहीं करवाया अपने देश में बोला कि ये करेंगे ने अपने देश में ये विदेश में किया गया उनका वो देश ये नहीं था जो मैं आपको कहने जा रहा हूं ये ये प्रोसीडिंग सब नेश बड़ी फ्रीडम है वहाँ पर बड़ी फ्रीडम है वहाँ लोगों का बहुत अच्छा उपयोग करते हैं अपने हाँ बड़ी फ्रीडम हम लोग उसका दुरूपयोग करते हैं कुछ नहीं करते हैं और वहाँ पर ऐसा फ्रीडम बड़ी अच्छा बहुत अच्छा काम करते सबी लोग नहीं करते हैं, लेकिन कुछ लोग बहुत अच्छा करते हैं, तो उन्होंने ये किया कि जो लोग विस्वास करते हैं धर्म में, धर्म तो मैं कहना नहीं चाहिए था, जो भी उनके फेथ की बात है, तो क्या उन्हों के भगवान के बारे में क्या विचार हैं, और किसी के abortion एक होता है या euthanasia इस तरह के किस तरह के homosexuality ये सब कीजों पर ऐसे उन्होंने दस सवाल ढूड़े और लोगों से पूछे कि आप जो सोचते हैं और जो बाकी American लोग सोचते हैं उनमें क्या फरक है फिर उन्होंने ये नहीं किया कि आप बताओ की फरक है ने कि हो सकता ना बताएं उनके लगाये थी उसमें उन्होंने ढूड़ा है कि वहाँ पर देखिए जो दो रंग दिखाई पड़ रहे हैं यहाँ पर एक रंग है वहाँ पर साइद आ रहा है क्या वहाँ और लोग सोचते हैं वो सोचते हैं वो अलग सोचते हैं मैं अलग सोचता हूँ उन्होंने पूछा कि जो गाड जो सोचता है क्योंकि सारे चीज़ गाड गिवन है उनको लिए जो गाड सोचता है और जो बाकी लोग सोचते हैं उन में फरक है, उनको ज़ा हो फरक मिला। उसमें देखें, ज़्यादा रंग दिखाइप और रहा रहा है। दो जगह के। फिर उनी ने ने क्वेशन पूछा कि जो आप सोचते हैं और जो भगवान सोचता है उसमें कोई फरका या हम सोचते हैं वही भगवान सुचता है इसका मतलब कि सारे लोगों का अलग-अलग भगवान है क्योंकि बाकी सुचते हैं अब तो आपके आप अगर यहां पर बोलेंगे कि यहां पर भगवान, बहुत सारे भगवान सब लेंगे, कैसे हो सकता है, लेकिन वहां के लोग ही सोचते हैं कि उनका भगवान अलग है, जो वो सोचते हैं, वही वो भगवान उनका सोचता है, बाकी सब लोग का भगवान अलग है कि बागे अलग-अलग सोचते हैं, एक बात, नंबर दूसरी बात ये हुई, कि जो हमारे यहां अहम ब्रम्हास्मी की जो भावना है, वो यहां से आती है, जो भी आप गलत सोचे सही, लेकिन हैं वही, आप ही हैं सब कुछ, आप ही कही सारा संसार है, आप ही ने इसको जथा प पुराई नहीं है, क्योंकि आप भी हमसे अलग सोचते हैं, और ऐसा हमारी प्रकृतिय ऐसी है, तो इससे इसको बुरा न मानके, बलकि इसको यह मानना चाहिए कि सही ऐसा नैसरगिक है, यह सारी चीज़े नैसरगिक हैं, यह बात जो है, एक यस, हाँ, मैं B का उन्होंने व इसको बिखा रहा है कि जो डिफरेंट स्केल होता है, उनके चेंज जब सोचने की इंटेंसिटी होती है, वो उससरा उन्हों उसकी टेकनीक को पहले स्टेंडराइज करकी तो किया था, और उसको फिर इन्होंने यहां पे जो यह रखा हुआ है, कलर वाला करके रखा हुआ ह वो कि किस गाड़ वाला कौन सा सिगनल है और टिपिकल अमेरिकन का सिगनल कौन सा है और सल्फ का सिगनल वो चिर्फ टेकनिकल डीटेल्स हैं वो बात कहने की, तो इसलिए मैं सोचा कि इतना साइध आवस्टेक नहीं इसको, यह मैं यह कहना चाहिए था, इस रोडिंजर है वक्ति जो कि 1938 में उनको Nobel Prize मिला था, वो quantum mechanics के लिए, quantum equation उन्होंने बनाया था, तो वो बड़े विद्धान वक्ति थे, उन्होंने यह पढ़ा हुआ था, आपके उपनिसत पढ़ा हुआ था, तो वो यह कह रहे हैं कि from the early उपनिसत, the recognition आत्मन is equal to ब्राह्मन, personal self equals to omnipresent, all comprehending eternal self was the Indian thought considered, यह physics के आदमी है, इनकी दुर्दसा हुई थी है सब सोचने के लिए, हालाकि इनको Nobel Prize मिला था, लकिन नौकरी नहीं मिले थे, सोच लीजिए, इनको Nobel Prize तो मिला था, लेकिन नौकरी कोई नहीं दे रहा था, तो इनको किसी society ने, इनको ऐसे बोला कि आ हम करें क्या, बोले आप जाके दुनिया में लक्चर दो, जिसे हम यहां के खड़े हो के लक्चर दे रहें, तो वो लक्चर देते थे, उसमें लक्चर में एक आप लोगों ने, बहुत सारे लोग बिज्ञान के हैं यहाँ पे, Francis Crick का नाम सुना होगा, Watson और Crick वाले, वो Francis Cr Crick भी इनकी लक्चर को सुने थे एक बार, तो वो यह कह रहे थे, फिजिक्स वालों को बायालजी पढ़नी चाहिए, कि सारी चीज तो वहाँ पे है, तो कहां फिजिक्स में तुम लोग फंसे हुए, तो Crick जो है, उनसे इंस्पायर होके, फिर वो DNA का structure किये थे, तो जो DNA का बिज्ञान के अनुसार भी उसको कहा जा सकता है, और ये बात को भी जब बिज्ञान बनाया जाता है, तो ये एक और दूसरे नोबल आरियर्ट हैं, उनका नाम Warner Heisenberg है, जो कुछ लोग जानते होंगे, Heisenberg Uncertainty Principle वाले, उन्होंने किताब लिखी है Physics and Philosophy, उसका जो forward लिखा था, वो Professor Northrop Yale University के फिलास्फी के थे, उन्होंने लिखा था, उसका मैं जिस्ट इसमें लिखा हूँ, कि उन्होंने देखिए, बताया कि साइंस बनता कैसे है, तो कहा कि instruments of modern science derived from its theory, वहले theory बनानी पड़ती है, and require comprehension of that theory for their correct use, मतलब जो भी theory कोई, मैंने कोई theory बनाई, मैंने भी घर्मो रक्षत रक्षिता की बताई कि ये theory है, तो अब आप यहां में मारी बात सुन चाहिए, कुछ दूसरा कहीं कुछ उल्टा समझ सकता है उस चीज को, तो सकता मैं विरोध कर रहा हूँ, मैं विरोध किसी कर नहीं कर रहा हूँ, मैं तो समझाने के प्रयत नहीं कर रहा अब समसारे लोग मान लिए, हो सकता है, ऐसा रहा भी हो, एक और दूसरा भी विचार हो सकता है, अब दूसरा भी विचार मैं बताता हूँ आपको, मैंने चुकि मैं मीट खाना छोड़ दिया हूँ 15 साल से, इसलिए मेरे विचार दिमाग में आये इसारे, इसके पहले मैं पत्नी से हर दम बिबाद करता रहता था इसका कि मीट खाना बहुत जरूरी है, मैं इसे भी कहने के लिए छत्री परिवार, छत्री कोई कर्म नहीं करता हूँ, लेकिन कहने के लिए छत्री परिवार में पैदा हुआ तो ये भी था कि नहीं छत्रियों को तो खाने ही खाना अभी बहुत सारे लोगों का ऐसा दिमाग, ऐसा कुछ नहीं, लेकिन तो मैं ये कह रहा हूँ कि हंटर गेदरर वाली जो है वो बेस्टन है पाथेसिस है, क्यों है, क्योंकि एक आइस एज हुआ करता है, हर 12,000 साल पे एक आइस एज होता है, उसमें आपके देश में इतना प् कोई योगदान नहीं है, ये हिमालाय और समुद्र का योगदान है, कि हम लोग यहां बचे हैं, कोई दादी, काकी, मामी कोई याद करके बताती रहती आगे जाने के लिए, उनके यहां इसा नहीं होता है, उनके यहां अभी भी एक ही फजल होती, अभी भी, आपके यहां कुछ नहीं होता है तो पसू के अंदर सक्ती है जीवित रहने की आदमी के अंदर सक्ती नहीं तेले पसू मार के खाते हैं यह उनका इतिहास है इसमें कोई बुरा ही नहीं है जिसके पास जो अपने जीवन के लिए रेक्षा सभी लोग करेंगे लेकिन अब यह कहना है कि सारे मेढक, ये कछुआ, ये सारा हुआ, इसके पहले साथ में प्लांट्स भी पैदा हुए, प्लांट्स की जो हिस्ट्री है, वो बैक्टिरिया से मिलती ही जुलती है, उसके साथ ही सुरू हो गया था, प्लांट हुए, बाहर, तो पहले प्लांट्स आसान है खाना, कोई क्यों पह प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् किसी देश में इतनी इतना परसंटल नहीं है, क्योंकि हमारी परंपरा में बना हुआ है, इसमें कोई उंचा नीचा वाली बात नहीं है, वो जो आप धीरे धीरे समझेंगे तो उसमें पता लगेगा कि मांस खाने से तामसिक भोजन होता है, उसका थोड़ा मोड़ा पड़ेगा, तो आप खाईए, जो आपके पास वही है, तो ही खाईए, इसमें कोई value judgment की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, लेकिन science की बात कर रहा हूँ, तो यह है कि वहाँ पे जब हम कोई theory बनाते हैं, तो वहाँ की परिसितियों की आधार पे theory बनाते हैं, अब theory बनी उसका correct इस theory rests on philosophical as well as physical assumptions, physical assumptions तो मैंने बता दिया कि होता है वहाँ पे होता ही नहीं कुछ, तो फिर मार के खाएंगे, आप philosophical, philosophy कहां बनते हो, तो बहुत दिन सोच विचार के बाद संबाद करने से ही बनती है philosophy, आप उसके लिए समय होना चाहिए, अगर आप यसे आज के लिए की दु जो भी किसी भी race में लगे हुए है, अहां समय है उनको, जब तक आप इन सब चीजों से थोड़ा दूर नहीं होगे, आप सोचने को मौकर नहीं मिलेगा, तो ये भारत में कि यहां के अपनी इनकी संपता है, कि यहां पे आप अगर चाहें तो आपके पास कुछ नहो तभी भी जीवित रह सकते हैं, कुछ नहों, घर भी नहीं हो, परिवार नहीं हो, खेती बारी नहीं हो, कुछ भी नहीं हो, हम यह नहीं कह रहें, आप भीख मांगी, आप ऐसे प्राकृतिक रूप से जी सकते हैं, आप साउस में चले जाएए, वहां पे गर में, अभी तो यहां से हमारे यहां की परंपराएं चली हमको उनका उन पर विश्वास करना चाहिए कि हमारे यहां की परिसिती यह है हमारे यहां की फिलासफी इस तरह से बनी हम तारे हमारे यहां पर दिखाई पड़ते हैं क्योंकि यहां के ऐसा समय आता है कि पूरा आकास क्लियर रहता है ऐसा ह यह जरूरी है, science को आगे develop करने के, फिर यह कह रहे हैं कि when comprehended these philosophical assumptions generate personal and social mentality, भाव जगते हैं इस तरह के तो वो लोग सोचते हैं कि हम लोग जिस तरह से भी रहते हैं यहाँ पे तो सोचते हैं यह ऐसे tie क्यों नहीं पहनते हैं मैं आज, मैं तो टाई भाई पहनता हूं ऐसा नहीं मैं तो आज, लेकिन मैं अमेरिका में भी तो कि मैं इन्डिक स्टडीज में था तो ये मैं इन्वर्स्टी में धोती कुरता भी पहन के जाता था घूमता था, क्योंकि ये मेरी identity है मैं ये दिखाना चाहता हूँ, कि ये, मैं यहां-हां से आता हूँ इसा और कुछ करने कर नहीं है मैं pantser, tie, suits से पहनता था लेकिन, तो कि मैं अगर पहनता हूँ तो मैं ये हीन Бावना से नहीं पहनना चाहता ये नहीं कि हम, अगर ये नहीं पहनेंगे तो हमको लोग है क्या सोचेंगे आप कुछ भी करिये लेकिन हीनता मत पैदा किरिये अपने मतलब मेरी माता अंपड़ थी completely अंपड़ थी अपना नाम भी नहीं लेग सकती लेकिन मेरी माता तो हमारे लिए सबस्क्राइब ही लेकिने मेरी मेरी थी मेरी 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 मैं करते में लेकिन मेरी करें में अंपमों। थे, उससे पड़ोसी से बात करती रहती थी, वो अपनी बात करती थी, अपनी भासा में अपनी बात, अपनी भासा में करती है, मैं ये कह रहा हूँ कि मुझे छुपाने के जरूत हैं कि मेरी मा है और अपनी भासा बोलती है, अपने तरीका से रहती है, अपनी ड्रस पहनती है जो भी, चुकि मुझे गर्व है मेरी माता पे, और मुझे हर उबिक्ति को अपनी माता पे गर्व होना चाहिए, और हम लेकिन इसका मतलब है दूसरी माता को उसका भी आदासतकार करते हैं, जो भी कैसा करती है, उसको माता तुल मान के ही उसका सेवा भी कर सकते हैं, तो ये ब बहुत सारी चीज़ें वहीं से आ रही है। बहुत सारी चीज़ें जो Make in India ये सारी चीज़ें जो है ये वहीं से आ रही इस इस्पार्ट City सारी की लिटी तुम मैं पूरी घंटे nu valuable दे सकते हैente स्मार्ट सिति के लोग क्यों भी स्मार्ट सिति बनाई छो नहीं बनाते हैं यहां की जन संग्या संत्र पिर संत विलेज में रहती हैं और सिति की समस्य गोückे हैं तो आप देखी डिली में सांस लेना हम उनके पिछली बार आते हैं वहाँ के डाक्टरों आप लोग पता ने पढ़ें कि नहीं पढ़ें जो डाक्टर हैं यहां पे हमारे भाई लोग वह फ्मिल्ली में अगर हर बच्चे को लगभग ऐस्समा होता है कि smart सिटी ही होती है इसलिए घर स्षांट बनाई है तो वहीं जाओ तो वहां और पानी अभी अभी जाटओने झठड़ा किया तो पानी बंद हो गया सारा गाउं, दिली का सारा पानी गाउं से जाता है अगर गाउवाले कहें कि हम पानी नहीं देंगे आप बागी साहर में रहो को बारान से सब छोड़ती देंगे बसंत बिहार में चार-चार करोड के घर है अब बिक नहीं रहे हैं जो लोग smart लोग तो वहाँ पर उनको समझ में आ गया है इसे हम लोग गरीब लोग है जो सोचते हैं कि दिल्ली चलेंग नोकरी मिले किसी तरह रोटी मिलेगी लेकिन जो स्मार्ट जिनके पास पैसा वो फार्म हाउसे बना रहे हैं दूर दूर तो हमारा कहने का मतलब है कि हम ये सारे भाव बिचार मानसिक्ताएं हमको तै करनी चाहिए और उसके आधार पे हमको अपने जीवन की बिच्ञान का मतलब ये ग्यान को एक बिसिस प्रूप देना उसी पिच्ञान पैडा होती है तो क्या होता है तो मैं एक आपको उधारन दे रहा हूं कि evolution बहुत बड़ी चीज मानी जाती, बड़ा जगड़ा होता है अमेरिका में, लेकिन वहां का जगड़ा जो है, वह यह होता है, कि God ने create किया, कि विकास ऐसे हुआ एवलूशन की ज़री हुआ, वहां और कोई जगड़ा नहीं होता है, मैं ये कह रहा हूँ, मैं बैज्ञानिक हो। मैं बैज्ञानिक बैज्ञानिक की जग्रा बता रहा हूँ आपको देखिए पहला ये किसी Physiology कियोंसी किताब का है? Biological-Physiology की kिताब से लिया है इसमें आप उपर वाला गर्द आपको दिखाई पड़े तो पहले उन लोग ये था कि किसको कैसे बुद्धिमान माना जाए, बिग्यान इसे बनता है, तो बुले कि बुद्धिमान कैसे बना जाए कि कोई ज्यादा, बहुत सारे अनिमल्स हैं, किसको माना जाए कि सारे बुद्धिमान होगा, बुले जिसका मस्तिस्क बड़ा होगा, वही coy दिमान होगा तो उन्होंने रखा सारे लोगों को छोटा मस्तिश, बड़ा मस्तिश, बड़ा मस्तिश हाथी का बहुत बड़ा मस्तिश अपने हाथ मानते भी हाथी को बड़ा बुर धिमान है तो आदमी तो उसके पीछे रहे गया बोले यह ठीक नही है वो साधी बिवा उसी से करती जिसके हाँ कुछ हो तो जब यह है कि आपके पास गोचाहिन नहीं साधी करूँगी तो वो बहुत सारे लोग साधीया नहीं होती थी अभी भी ऐसा होता है इस देश में भी आजकल होने लगा है तो यह साधीसर होना चाहिए डाक्टर होना चाहिए यह होना चाहिए वो होना चाहिए तो वो वहाँ पे यह हंकार बना के हर चीज को छीनने का यह उनके बात है हम बरे हैं सबसे यह उनकी ब्युस्ता है तो उन्होंने कहा कि यह कैसे हो सकता हाथी हमसे बड़ा कैसे हो सकता है बुद्धिमान हमसे जादा नहीं हो सकता तो उन्हों का ऐसा करते हैं कि ब्रेन के वेट को और सरीर के वेट से डिवाइड कर देते हैं तो उन्होंने किया तो हाथी तो पीछे रहे गया कि उसका बहुत बड़ा सरीर होता है लेकिन एक शचूंदर जैसा शुरू उसको बोलते हैं वो आगे निकल गया तो यह बोलते हैं कि यह भी ठीक नहीं यार अब शचूंदर हमसे आज चाहता है पुद्धिमान कहीं से होता है फिर उन्होंने कहा यह कि फिर यह दूसरा फार्म ने लिकाला ब्रेन का साइज बाडी का साइज बाडी का साइज का एक स्कॉयर की उसका रूट लगाया पावर लगाया पावर पॉइंट सिक्स नाइन लगाया आप देखिए वो सबसे आगे हो गया है अब हम लोग बड़े खुस हैं सारा यह बिग्यान है सारा यह सच बता रहा हूँ मैं मजाग नहीं कर रहा हूँ यह अभी 2000 में Human Genome Project हुआ था Tony Blair इंग्लेंड में और Bill Clinton अमेरिका में दोनों लोग joint press conference किये थे यह announce करने के लिए हमने Human Genome निकाल दिया सब फ़रा सब sequencing हो गई बाइदेवे आज कल एक हजार डालर में आप अपने ही जीनों की पूरी sequence करवा सकते हैं यह खपता लगता है उन दिनों वो लोग दस साल लगाया था कम से कम पांच बिलियन डालर लगा था तो कहीं यह हुआ था और उसमें उसका एक ही मातर उद्देश उन लोगों का था कि हमारे पास एक लाख जीन होंगे क्योंकि यह साथ सोचा था कि हम लोग बहुत आगे हैं और जिन लोगों का जीनों पहले साथ हजार चूह के पास साथ हजार है चूह के पास और यह प्याज जो है उसके सबसे बड़ा जीनों है प्याज में तो वो दूसरे दिन यह निकला था heading human genome project found nothing क्योंकि वो बड़े ही सब हतो साहित हो गए थे कि ये तो क्या हुआ आज आप कुछ और ढूड रहे हैं वो बात दूसरी है लेकिन ये कह रहे हैं कि हमारा जो जिसको हम कहते हैं हमको unbiased होना चाहिए बैज्ञानिक लोग unbiased नहीं है क्योंकि हमारी philosophy पीछे पड़ी तो आपको ये सोचना चाहिए जो संस्कृत के लिए ज़रूरी चीज है कि जो सारी philosophy संस्कृत में है उसमें संस्कृत वाले भी उसको गलत मैंने आपको एक उदाहर दिया दूसरा उदाहर दितू जो कि आजकल बड़ा जगड़े वाला है सूद्रों के आरक्षन उसमें सब अब आप इसको मैंने कई मैं एक हमारे साथ एक असिस्टन प्रोफेसर यहां प्रोफेसर ससी तिवारी की स्टूड़न थी अपढ़ना धीर करके है तो इसको मैंने का हो चुकि वो इसमें पीजडी किये तो मैंने कहा कि ज़रा मुझे इसका ट्रांसलेशन क्या है सब जगा दूसरा सब्द मैं बताता हूँ उसमें पर चर्यात्मा परी का मतलब हो चारो तरफ परी जैसे होता है चरिया का मतलब छले चरना फिरना सेवा करना मान तकते हैं आत्मकम भी है मतलब अपने अपना मान के सेवा करना ब्राम्हन का काम है सब की सेवा करना अपना मान के उसका भी काम है जो अपना मान के सब अपने मान के तो बच्चे क होना बहुत बड़ी बात है उनके नौगुण हो है वो आप लोग जानते होंगे समो दम उस तपास सचम शांतिर रार्ज मेउच्वा ग्यानम विज्ञानम आस्तिक्यम ब्रह्म कर्म सभाव जम तो सेवा करने के पहले उसको इतना उंचा बनना पड़ता है लेकिन सेवा उसका Chitrii का काम ये है कि वह कहां कहीं भी किसी के पास दुखदर्द हो उसका तुरान वो करे तो ने के लिए तो मैं पैदा हुआ हूँ चट्री परिवार में लेकिन कुछ भी सूदर हूं क्योंकि मैं सिक्षक काम करना है तहते हब करना हुए गो Barra keeper उन्चिए करना है उनका करके इसको आगे आधनी करन करना है तब विज्ञान कहीं वो विज्ञानिक बन पाएगा नहीं तो हम वो जो किसी ने लिख दिया एक बार उसी को पढ़ते जाना है याद करते हैं उसी को दूसरे को समझाते हैं और पिएजडी जो करता है वो आपकी बात मान के वो ही करता है दिगरी नहीं मिलेगी तो इस तरह की जब चीजें होंगी तो ये इसका विकास नहीं हो सकता समाज का विकास नहीं हो सकता हमारी सारी परंपराएं जो है वो खतम हो जाएंगी तो अभी हमारे पास कुछ समय और है आधा गंटा दिया हुआ है तो मैं एक दू बाते ये प्राण महें में पहुंच गए अब आप कहेंगे कि तो फिर जानवर खाएं हम लोग आदमी लोग क्योंकि उनका विकास कब होगा जब वो आदमी उनका इंटरेक्शन होगा तो आदमी का इंटरेक्शन अब लोग बोलें जो मान सारी लोग हम तो उनका विकास कर रहे हैं खालेते हैं काटके उनको उसमें कोई प्राब्लम नहीं लेकिन है प्राब्लम ये सब जानना बहुत ज तो इसमें ये सारी जो बाडी हमारी सटल बाडी हैं एक तो इस्थूल सरीर है इसके वाद जो सूक्ष में सरीर होते हैं उसमें मुझे हिंदी वाले सारे सब्द याद नहीं है एथिरियल एक होती है जिसे और एक एस्ट्रल बाडी होते हैं जिसमें इमोशनल चीजे होती हैं वो emotional body हमारे करीब एक देड़ फीट हमारे स्थूल सरीर के बाहर होती है, फिर mental मानसिक सरीर होता है जो कि चार गज की दूरी पर होता है, फिर spiritual होता है जो कि मीलों तक फैलता है, तो हम आपके सामने हैं mental सरीर से अगर बैठे हैं, तो इसलिए आगे आपने सामने लोग बैठते हैं, जो कोई बिचार भी मर्स करना होता है, और जो कभी कुछी क्रोध आता है, देखते हम आपके नाक के पास पहुंच जाता है, emotional वाला होता है, या कभी बड़ा प्रेम भाव जगा हुआ, बाकी की नहीं होती है, तो स्थूल सरीर की और जो अवरा वाली सरीर है, एथिरियल बाडी, उसका तो एथिरियल बाडी की मृत तो तीन चार दिन, तीन से पांच दिन बाद होती है, ऐसा वो करिलियन फोटाग्रफी में रसियन साइंटिस्स ने ये किया हुआ, कुछ लोग मानतें, कुछ लोग नहीं मानतें, लेकिन फिजिक्स वाले इसको प्रूब करते हैं कि जो मृत शरीर है, उसे आप वहां थटा लीजिए, दो दिन बाद वहां पिक्चर लीजिए, तो मृत शरीर के चारों तरफ वो दिखाई पड़ता है, उसके bases है, chemical, physical bases है, वो दूसरी बाते हैं, लेकिन इसकी कलपना पहले सिंखी जा चुकी, यह है, यह पहले कलपना थी कि तीन से पांच दिन के बाद ethereal body मरता है, लेकिन फिर ना astral body मरता है, ना mental body मरता है, ना spiritual body मरता है, वो जब आप फिर से पैदा होते हैं तो आके वो उसकी तरह जो अपना ये है ना पेंड्राइव लगा जाता है तो फिर आपके फिर सारे वही सुरू हो जाते हैं तो उसमें ये है कि जब हम जानवर क्योंकि मनों में है और वो मन मरता नहीं है सरीर मरता है तो मन जो है जब आथ चाहते हैं, आपको पैर नहीं चाहते हैं, आपका मस्तिस्क चाहते हैं, लेकिन पेट नहीं चाहते हैं, क्योंकि पेट के लिए भोजन चाहिए, मस्तिस्क के लिए तो फिरी में मिल चकता है, ऐसा नहीं कर सकते हैं, ये बाइलेशन हैं, तो इसलिए जानवर खा नहीं सकत खाते हैं, अब कभी मार के कुछ द्रखे भी रहते हैं, उसको बाद में खाते हैं, लेकिन जनरली नॉर्मली तुरंट खाते हैं, जिंदा खाते हैं, तो वो बाइलेसन नहीं करते हैं, तो हमारा कहने का मतलब है कि इस चीज को समझना ज़रूरती, यहां के जो विकास है, तो फिर हम कैसे विकास करें, जानुवर का विकास कैसे हो, खाना तो एक बहाना है, खाने का मतलब होता है कि हमारे सबसे close, हम क्या चीज़ खाते हैं, जो हमको सबसे अदर प्रिय है, जिसको हम safe समझते हैं, उसको बहुत अच्छे बनाते हैं, देखते हैं, देखने में सुन्दर होना चाहिए, फेस्ट में सुन्दर होना चाहिए, हर चीज़ में, तो हमारा interaction है, उसको अपने सरीर के अंदर हमारे interaction होते हैं, तो आप interaction सरीर के बाहर भी कर सकते हैं, आप खुता पालते हैं, बिल्ली पालते हैं, पसु पालते हैं, गाइब हैं, जो भी पालते हैं, उनसे प्रेम हो जाता है, उनकी सेवा किजिए, उनसे जो भी आपको मिले आप उसका ग्राण कर सकते हैं वो उसमें उसका विकास उनका भी होता है और आपका भी होता है ये इसकी मैं यहां की बात बता रहा हूँ अब यह सारी भावनाएं आती नहीं क्यों यह समस्या है अब इसमें पाउनाओं के लिए हमको अभ्यास करना पड़ता है अभ्यास के लिए हमारे तरीके होते हैं जिन्होंने अभ्यास किया है यह मैं पातंजल योग सूत्र से लिया हूँ जो कि आप लोग बहुत सारे लोग को मालूम है योगा चित्र बृत्ती निरोधा या योगा इस कंट्रोल अफ माइन ये पहले हमको करना पड़ता है जिस दिन हम ये करना सीख लेंगे तो हमारे भाव अपने आप जगेंगे उस तरह से क्योंकि अब इसमें इस एक सूत्र पे मैं एक पूरा क्लास लगाता हूँ स्टूडन के लिए कि जैसे लोग सोचते हैं कि ये ये हमारा चाकलेट खर रहा है मान खाने का लेकिन आख बंद कर लेते हैं और उधर देखते ही नहीं है ये वाला नहीं है ये योग नहीं है मतलब आपके अंदर भावना ही ऐसी नहीं उठनी चाहिए अईसा नहीं कि भावना उठेगी नहीं उठेगी अभ्यास करना पड़ता है अभ्यास करते रहे, करते रहे, करते रहे, आ जाता है, ये हमारे पूर्बजु ने इसा बताया है, इस तरह सुनों लिख रखा है, दूसरा यह है कि तपह स्वाध्याय ईश्वर प्रणिधानान क्रिया योगा, जो हमारी क्रिया योगा मतलब उसके और भी अर्थ हैं, और कर्म है, उसमें कर्म करने के लिए हमको तप और स्वाध्याय, तप का मतलब संघर्स मैं, तप का मतलब जैसे वो जलाते न, आग जलाते हैं चार उतर, वो संघर्स कर रहे हैं, मतलब अपने को टेस्ट कर रहे हैं, इसी तरह से सुबह बच्चे को उठाना, जा सुबह उठ एक तपस्या है, आजकल तो लोग उठने ही पे तीम बार घंटी बचती है, उसके बाद विद्बंद किये रहते हैं, तो ये संगर्स है, उठना ही सुभे एक बड़ा संगर्स है, और दूसरों की सेवा करना बहुत संगर्स है, लोग आजकल की ऐसा हो गया है, माताएं कहते है कि हम ही क्यों करें सारा, ये भी करना चाहिए, हस्बेन को भी करना चाहिए, मैंने ये करके देखा, मेरी पतनी, वो 1996 से हर साल 6 हपते के लिए मिनमम अपनी माता पिता की सेवा के लिए आती थी, यूँकि उनके लड़कियां ही थी, सबसे बड़ी वो थी, और उनके बहुत प्रेम भी है और चाहिती भी है, तो हमारा लरका जो छोटा वाला था, पांच साल का था, छे हपते के लिए आती थी, मुझे पहला मौका मिला माता बनने का, मैंने देखा कि पहले तो कस्ट होता है, कि मैं जो आफिस चला जाता साथ बजे उटके नो बजे जाने लगा, और पर सारा बेवस्ता करनी पड़ती है, तो आदमी का दिमाग थोड़ा, मैं उस टापिक पर आज नहीं बोल रहा हूँ, आदमी औरत की दिमाग में फरक है, उसका मतलब नहीं है कि आदमी महान है, आदमी औरतों का दिमाग जो राइट वाला ब्रेन है, आधों का ज़्यादा तेज होता है, intuitive powers उनकी ज़्यादा होती है, वो सिद्ध हो चुका है, neuroscience वाले सिद्ध कर चुके हैं, तो उसमें क्या हुआ कि मुझे मैं ब्यवस्तित कर दिया अपने को, और सबसे ज़्यादा जो मुझे फाइदा दिखाया माताओं को दिखाई पड़ता है, वो बच्चों से फाइदा अमेरिका में बड़ी freedom है, वहाँ दसकत उसकत हाजरी होजरी कुछ नहीं करनी पड़ती है, घर से काम कर रहे हैं या वहाँ से काम कर रहे हैं, कोई बतलब नहीं, तो मैं आज आता है, बच्चे आते तीन बच्चे थे हमारे हैं, तीन बच्चे, वो इतना excited होके आ करते हैं औरतों से, यहाँ इस देश में भी, क्योंकि इनको वो सुख भी नहीं मिलता है, तो हम यह कहते हैं कि पिता लोगों को सहर्स यह मान लेना चाहिए, मैं भी करूंगा, तो खास करके बोलिए कि आप भेज दिया करो, मैं उन जो आएंगे, तो मैं मिलूँगा उन से, तो आपको बहुत फाइदा होगा, तो हमारा कहने का मतलब है कि इसको संघर्स उस तरह करना मानके, बलकि उसको सुभिकार करके और उससे सीखने का प्रयातन करें, हमारे लिए सब चीज जो कुछ है, उसब उचीत ही है, और इसवर जिसको मानते हैं, इसवर में समरपन, इस इसा कुछ नहीं होता है, इसवर आपके अंदर है, उसमें इसवर की परिभासा इन्हों यह कहा है कि जो क्लेस और कर्म फिल से परे हो जाए, वो इसवर है, रागदोष जिसके पाप पुन्नी इस सब चक्कर में ही न पड़े, बस वो इसवर अपने आप इसवर, वैसा और वहां से खुस होके मुझे दे देगा कुछ, मतलब हम संगर्स नहीं करना चाहते, तपस्या नहीं करना चाहते, और स्वाध्याय का मतलब होता है, इस इस इसवरत्वाले भाव से, इस तपस्या वाले भाव से, हम अपने को अपने का ध्यान करें, हमारे अंदर, अगर मा को पर परोसी को पर किसी ने किसी को पर गुसा जितको आदत पढ़ जाती गुसा की हमको भी आदत पढ़ी थी बहुत दिन मेहनत कर रहे हैं 16 साल से कि ये कम करें उसको पहले गुसा आती थी पहले तो मैं गाओं का आदमी हूं भी जमींदार परिवार का हूं तो वहां पर तो अगर ये भाव से जब तक हमारे यहां आपको इस टूल्स दिये हैं और उसका अभ्यास करना है इस मामले में हमारे प्रधान मंत्री ने जो योग का सारे विश्व में जिस तरह से किया और सारे विश्व ने जिस तरह से इसको एकसप्ट किया सोविकार किया और अमेरिका म लोग American हैं, वो सीख के वो सब कुछ करते हैं, लेकिन हम लोग नहीं करते हैं, लेकिन हम को करें, ब्योसाय करें ना करें, लेकिन कम से कम इसको अपने जीवन में उतारना चाहिए, मैरा अपने अनुभव के साफ से मैं बता रहा हूँ, और जो कुछ मैं पढ़ाऊं उसको, इस हम जो अपने को समझ पाते हैं, तो सारे संसार को अच्छे द्रिस समझ पाते हैं, यही चीजें हमारे यहां के रिसी मुनियों ने किया, उसके कई तरीके हैं, जैसे spiritual knowledge होता है, जिसको ध्यान और योग से लोग से सुखते हैं, फिर philosophy आती है, दरसन आता है, लोग दूसरों क बातें बताते हैं, फिर rituals पैदा हो जाते हैं, कि उसे लोग को आसान हो जाए, जो लोग नहीं कर सकते हैं, जो लोग नहीं समझ पाते हैं, उनके लिए है, फिर बाद में religion आता है, वो management है, यह rituals, philosophy, spiritual knowledge में कोई problem नहीं, जहां management वाली बात आ गई, कोई उसको control करने लगता है, फिर आप यहां पे 10 रुपया रखिए, यहां पे 20 रुपया रखिए, यहां पे 1000 दान कीजिए, यह जब आता है, वो management है, उसमें कुछ religion में और कुछ नहीं, और सारे इसमें जगड़ा होता है, जैसे management में जगड़ा होता है, सारे लोग एकनामिक से पॉलिटिक में जगड उसको observe करके, जब आपको ग्यान होता है, तो उसको हम सिद्ध करते हैं, उसको टेस्ट करते हैं, यह हमारे philosophy तो थोड़ा सा फरक है, उसको हम सिद्ध करते हैं, और फिर सिर्फ technology बनाते हैं, जो आप देख रहे हैं, तो इस, मैं अभी यहां पे खतम करना चाहते हूँ, वैस इसलिए मैं करीब लगभग आधा ही स्लाइट कर चुका हूँ, लेकिन यह मुझे लगता है कि यहां पे उचित अस्थान है,